पत्रकारिता दिवस के अवसर पर आज कुछ वरिष्ठ संपादकों ने उसके स्वरूप पर अपनी राय पेश की। सुनिए क्या कहते हैं वो।
जिस तरह से आज एकांगी पत्रकारिता राष्ट्रवाद के नाम पर हो रही है, वो निश्चय ही नहीं थी। ये लोग कहते हैं कि कहा सक पहले की पत्रकार, जैसे कांग्रेस पे आज आरोप लगता है या नेहरू पे आरोप लगता है कि वो साम्यवाद प्रभावित थे, तो ये देखने की नज़र है, ऐसा कुछ संदर्भों में सही भी हो सकता है, लेकिन पत्रकारिता इतनी विवादित पहले नहीं थी किसी खास पार्टी या खास विचार के पक्ष में। और दरअसल आज पहले का मीडिया एक तरह का जिम्मेदार मीडिया ज़्यादा इसलिए भी था कि पहले सीमित किस्म का मीडिया था, यानी प्रिंट मीडिया था, बाद में चैनल आए, लेकिन उनमें भी एक संपादक नाम की संस्था होती थी जो किसी चीज़ पर नियंत्रण रखती थी। आज क्या हो गया है कि सोशल मीडिया और के नाम और जो निजी इंटरनेट पत्रकारिता आ गई है, उसमें ये संपादक नाम का अस्तित्व गायब हो गया, जो कि चीज़ों पर कुछ हद तक नियंत्रण रखता था। आज जिस पैमाने पर फेक न्यूज़ फैल रही है मुख्य धारा के मीडिया में भी, वो चौंकाने वाली बात है। आ, ऐसा पहले नहीं होता था। तो हुआ क्या है कि पत्रकारिता जो एक संपादक विहीन पत्रकारिता मैं कहना चाहूँगा, यानी अंकुश विहीन या जो जिम्मेदारी विहीन पत्रकारिता हो गई है।
पत्रकारिता का फोकस अगर आप अमेरिका में देखें तो वहाँ पर भी आजकल इसी के ऊपर चर्चा हो रही है, राष्ट्रवाद क्या है और राष्ट्र प्रेम क्या है। फ्रांस में भी अभी इसके ऊपर टिप्पणी करी थी वहाँ के राष्ट्रपति मैक्रों ने। उसी तरह से हमारे यहाँ भी इस वक्त चूंकि भारतीय जनता पार्टी है शासन में और हिंदुत्व के ऊपर जोर ज़्यादा है, इसलिए अचानक राष्ट्रीयता और राष्ट्रवादिता जो है वो प्रमुखता में आ गया है और इसको पूरी तरह से हिंदूवादी फिलॉसफी से या हिंदूवादी अप्रोच से जोड़ करके देखा।
और राष्ट्रवाद एक ऐसी चीज़ है, चाहे वो क्रिकेट के माध्यम से हो, चाहे हिंदुस्तान पाकिस्तान की वॉर के माध्यम से हो, लेकिन हम जितनी जल्दी राष्ट्रवाद के नाम पर जगते हैं, शायद ही कोई चीज़ दूसरी ऐसी है जिसके नाम पर हम इतनी जल्दी जागृत हो जाते हैं और एक हो जाते हैं। तो इसी चीज़ को मेरे ख्याल में काफ़ी हद तक भुनाया है पॉलिटिशियंस ने भी, और इसी हद हद इसी चीज़ को अखबारों ने भी काफ़ी कोशिश की है कि जब भी मौका मिले, जब भी ऐसा हो तो कुछ इस तरह की हेडलाइंस लगाई जाए, कुछ इस तरह से ख़बर को पेश किया जाए कि देश देश से ऊपर कुछ नहीं।
तो सर पत्रकारिता का फोकस होना क्या चाहिए?
नहीं, देखिए, पत्रकारिता का अगर बिल्कुल टेक्निकली आप कहिए, जो ये अमेरिकन जर्नलिज्म है या जिसको हम अपना पुरोधा मानते हैं एक तरह से कि उसी जर्नलिज़्म को हम लोग फॉलो करते हैं। तो वो तो है कि ऑब्जेक्टिव टाइप जर्नलिज़्म, और ऑब्जेक्टिव टाइप जर्नलिज़्म जो है उसमें आपका ओपिनियन बहुत ज़्यादा नहीं होता, और जब ओपिनियन बहुत ज़्यादा नहीं होता मतलब जो जैसा हो रहा है, जो जैसा घटित हो रहा है, उसको ट्रूथफुली आप पेश कर दें। लेकिन आज का जर्नलिज़्म उस तरह का नहीं है। ऑब्जेक्टिव टाइप जर्नलिज़्म हुआ है यहाँ, लेकिन बहुत कम हुआ है। और ऑब्जेक्टिव टाइप जर्नलिज़्म के टेकर्स जो हैं, जो पब्लिक है, वो भी बहुत ज़्यादा नहीं है। यहाँ पर अगर हम लाइंस ले लेते हैं, अगर हम साइड्स ले लेते हैं, तो हमें टेकर्स ज़्यादा मिल जाते हैं। और इसके एग्जाम्पल्स आपको सामने ही आपको दिख जाएंगे। बड़े-बड़े अखबार हैं तो आपको पता लगेगा कि ये बीजेपी का माउथपीस है, ये बीजेपी के माफिक खबरें करता है, ये कांग्रेस का चैनल है।